आपके काम में रुकावटें आती हैं, एक विघ्न समाप्त होता है, दूसरा विघ्न आ जाता है। आपकी प्लानिंग बहुत अच्छी होती है, शुरुआत बहुत अच्छी होती है, आपकी प्लानिंग प्रैक्टिकल रूप नहीं ले पाती हैं। इनके बहुत से कारण हो सकते हैं। ग्रहों का दोष हो सकता है, नज़र का दोष हो सकता है, कोई नेगेटिविटी का दोष हो सकता है। मैं उन दोषों के बारे बात नहीं करूंगा। सबसे बड़ा दोष आपकी सोच का है, आपके विचारों का है। हम आज जो भी हैं, हम सुखी हैं, राजा हैं, बढ़िया हैं, उसका कारण भी हमारे विचार हैं। हम दुखी हैं, हमें बीमारियों ने घेरा हुआ है, हम कर्जदार हैं, उसका कारण भी हम खुद हैं, हम स्वयं हैं। दोस्तों, आप, आप अपने विचारों को बहुत क्लियर रखें। नकारात्मक शब्द अपनी वाणी में ना लाएं। नकारात्मक विचार अपने मन में ना लाएं। जो भी आप चाहते हो, जो भी आपका संकल्प है, उसके लिए आप अपने गुरुदेव से आज्ञा लें। जैसे आपकी साधना बढ़ जाती है ना, आप पे गुरु कृपा हो जाती है, तो आपको ज्योतिष की बहुत कम जरूरत रहती है। जैसे सूर्य की रोशनी के आगे आप दिया जलाने की कोशिश करो, आप बहुत आगे निकल गए साधना में, फिर आप ग्रहों के चक्कर में पड़ गए। आप बहुत आगे निकल गए भक्ति में, फिर भी राहु काल देख रहे हो, उसका विचार कर रहे हो। जिस, जिस जगह पे, जिस घर में माँ की ज्योति की स्थापना हो जाती है, माँ की ज्योति का प्रकाश हो जाता है, वहाँ से सब नकारात्मक शक्तियाँ भाग जाती हैं।
जहाँ गुरु कृपा हो जाती है वहाँ प्रकाश ही प्रकाश हो जाता है। पर आप गुरु दीक्षा भी लेते हैं, गुरु मंत्र भी लेते हैं, पर उसको करते नहीं हैं। गुरु कृपा तभी होगी जब आप गुरु आज्ञा मानेंगे, उनकी बात को फॉलो करेंगे। अगर आप पूर्ण रूप से उनके चरणों में समर्पित होकर के उनकी पूरी बात को मानते हैं तो आप कभी फेल नहीं हो जा हो सकते। अगर गुरु ने आपको कहा कि आप सेवा जो कर रहे हो, लंगर की सेवा करते रहो, तो गुरु आज्ञा है तो वो सब भक्ति से बड़ी बात है। गुरु ने कह दिया भक्तों की सेवा करो तो भक्ति से बहुत बड़ी बात है। गुरु ने कह दिया संगत के जूतों की सेवा करो तो बहुत बड़ी बात है। पर गुरु आज्ञा को मानो। जो एक श्लोक हम प्राय बोलते हैं, ध्यान मूलम गुरु मूर्ति, पूजा मूलम गुरु पदम, मंत्र मूलम गुरु वाक्यम, मोक्ष मूलम गुरु कृपा। इस मंत्र पे चलने की कोशिश करो। ध्यान मूलम गुरु मूर्ति, के गुरु को दर्शन कर लिए, गुरु के साथ सत्संग कर लिया, गुरु के बारे में विचार कर लिया, तो वो ही ध्यान हो गया। पूजा मूलम गुरु पदम, गुरु ने जो कहा वो कदम चल लिए, वो हमारी पूजा हो गई। मंत्र मूलम गुरु वाक्यम, गुरु के वाक्य ही हमारा मंत्र है, उनके शब्द हमारा मंत्र हैं। और मोक्ष मूलम गुरु कृपा। हमारा जो फेल होने का कारण है कि हम गुरु की आज्ञा को मानते नहीं हैं। दोस्तों, अभी भी वक्त है, वक्त नहीं आएगा, सब कुछ आ जाएगा। मैंने अपने जीवन में जहाँ गुरु जी की बात को नहीं माना, आज भी महसूस करता हूँ कि इससे बड़ा कोई क्राइम नहीं हो सकता मेरी ज़िंदगी का। आप गुरु आज्ञा को मानना शुरू करें। जहाँ भी आपके गुरु के साथ आपसे कोई गलती हुई है उसको क्षमा मांग के आगे बढ़ना शुरू करें। आप देखेंगे कि आप भौतिक रूप से भी प्रगति करने लगे हैं और आध्यात्मिक रूप से भी प्रगति करने लगे हैं। पर जो आपको जैसे रुकावटें आती हैं, आपको परेशानियां आती हैं, अपने गुरु से क्षमा मांगते हुए, माता-पिता के साथ कोई गलती हुई है उनसे क्षमा मांगते हुए, और भी किसी के साथ आपसे कोई न्यूनता अधिकता हुई है उनसे क्षमा मांगते हुए, किसी के साथ आपने अधिकता की है उनसे क्षमा मांगते हुए माँ baglamukhi जी का जाप करें।
अगर आप इनकी विशेष साधना करना चाहते हैं तो कम से कम तीन माला maa baglamukhi जी के मंत्र का रोज जाप करें। पीले वस्त्र पहने, पीला दुपट्टा सर पे लें, पीला प्रसाद माँ को चढ़ाएं और एक घी का दिया, एक सरसों के तेल का दिया जलाएं और अखंड दीपक जला सकते हैं। जितने दिन की साधना का संकल्प करते हैं तो अखंड दीपक जलाएं, पर तीन माला कम से कम एक बैठक में करें। तीन से छः हो जाएं, नौ हो जाएं, बारह हो जाएं, आपकी इच्छा शक्ति की बात है। और जैसे माँ का मंत्र कर लें, मंत्र मैं एक बार फिर बोल देता हूँ आपको। ओम हलरीम बगलामुखीम मम सर्व दुष्टानाम वाचम मुखम पदम स्तंभाय जिभ्याम कीले बुद्धिम विनाशाय ह्रीम ओम स्वाहा। चालीस मिनट तक मंत्र का जाप करें। तीन माला आराम से करेंगे तो इतना टाइम लग जाएगा आपको। जल्दबाजी नहीं करना है, शब्दों को खाना नहीं है, आनंद से माँ की स्तुति करनी है। अगर जो मेरा अनुभव है, माला को छोड़ करके बस चालीस मिनट जाप करें। बीस मिनट माँ के चरणों में माँ से बात करें, माँ को अपनी कथा व्यथा कहें और लास्ट जो पाँच दस मिनट हों उसमें ऐसी ऐसी भावना करें कि माँ ने मुझ पे कृपा कर दी है, माँ ने मुझको शक्ति दे दी है, माँ आ गई हैं, माँ ने मेरा संकल्प पूरा कर दिया, माँ ने मेरा गोल पूरा कर दिया। बस इसी इसी आनंद में जैसे उठा जाए उठें। पर एक बात का मैं आपसे वादा करता हूँ, आप जिस दिन बैठ जाएंगे ध्यान में, माँ के चरणों में चले जाएंगे, घंटा कब हो गया, दो घंटे कब हो गए, तीन घंटे कब हो गए, आपको होश नहीं आएगी। और जब आपका ध्यान नहीं लगता है, आप ड्यूटी ड्यूटी करते हैं, घड़ी देखते हैं कितने मिनट हो गए, कितने मिनट हो गए, इसका मतलब आप बैठे नहीं, वो आपकी हाजिरी नहीं लगेगी, कितना भी आप कुछ कर लें। तो माँ कृपा करें आप पे ऊपर, बहुत आपको शक्ति दें। बस आज इतना ही।